नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपनी YouTube channel Government Job Preparation पर। दोस्तों, ये वीडियो री एग्जाम के लिए हिंदी का जो प्रैक्टिस सेट सेकंड है, अगर आप फर्स्ट देखना चाहते हैं प्रैक्टिस सेट वन तो आप हमारे चैनल पर आकर देख सकते हैं। इसी तरीके से मैंने बताया था कि जो ज्ञान मुद्रा पब्लिशिंग हाउस का जो बुक है प्रैक्टिस सेट है, वो थर्टी प्रैक्टिसेस उसमें है, वो सारे प्रैक्टिसेस हम लोग यहाँ पर डेली डिस्कस करेंगे। तो ये प्रैक्टिस सेट नंबर टू है। तो चलिए ज़्यादा समय न लेते हुए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा वीडियो। सो यहाँ पर जो पहला क्वेश्चन है, बस स्टैंड के पास आवारा लड़कों के व्यवहार को बताते हुए तथा उनके खिलाफ छेड़खानी के विरुद्ध एफआईआर दर्ज करवाने के लिए किसे आवेदन पत्र आप लिखेंगे? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये आपका हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि थानाध्यक्ष महोदय को ये पत्र लिखा जाएगा। नेक्स्ट है, स्वरों के उच्चारण में लगने वाले समय को क्या कहते हैं? तो स्वरों के उच्चारण में लगने वाले समय को जो हम कहते हैं वो कहते हैं मात्रा, यानी ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, अ आ क ख ग घ अंगा आदि का उच्चारण किससे होता है? तो दोस्तों अ आ क ख ग घ और अंगा, इनका जो उच्चारण होता है ये होता है कंठ से, यानी ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर यहाँ पर हो जाता है। नेक्स्ट आता है नेक्स्ट क्वेश्चन। दोस्तों आप लोग यहाँ पर सारे क्वेश्चंस वीडियो को पॉज करके सॉल्व करिएगा खुद से, और फिर हमें आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताएंगे कि आपने यहाँ पर कितने आंसर सही किए हैं। तो क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, वर्णों के समुदाय को क्या कहते हैं? तो वर्णों के समुदाय को हम क्या कहते हैं, इसका जो सही आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा वर्णमाला। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, निम्नलिखित शब्दों में स्वर संधि पहचानिए। तो इसमें स्वर संधि किस शब्द में है ये आपको यहाँ पर पहचाना है। तो इसका आंसर हो जाएगा महोजस्वी, इसमें जो है स्वर संधि है, यानी ऑप्शन नंबर बी आपका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, एकलव्य धनुर्बाण में दक्ष था, रेखांकित शब्द में कौन सा समास समाहित है? तो धनुर्बाण में कौन सा समास है, तो इसका आंसर हो जाएगा द्वंद्व समास, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाता है। आगे राकेश का अपहरण हो गया है, क्वेश्चन नंबर सेवन है, राकेश का अपहरण हो गया है, व्याकरण की दृष्टि से रेखांकित शब्द क्या है? विशेषण है, संज्ञा है, उपसर्ग है या अव्यय है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा उपसर्ग। अपहरण हो गया है राकेश की व्याकरण की दृष्टि में रेखांकित शब्द का शब्द क्या है, तो ये एक उपसर्ग है, ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट देखते हैं अगला क्वेश्चन, ओह वह गिर पड़ा, रेखांकित शब्द का अव्यय का प्रकार बताना है आपको। जो इसमें अव्यय यूज किया गया है वो किस प्रकार का अव्यय है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाता है वो हो जाता है शोक सूचक अव्यय, यानी ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित शब्दों में से तत्सम शब्द को पहचानिए। तो इसमें तत्सम शब्द को आपको पहचाना है, तो आंसर यहाँ इसका जो सही हो जाएगा वो हो जाएगा अंश, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित शब्दों में से तद्भव शब्द को पहचानिए। तो इसमें तद्भव शब्द कौन सा है ये आपको यहाँ पर पहचान कर बताना है। इनमें से तद्भव शब्द कौन सा है? ऑप्शन है कटाह, अवर, रिक्त या कड़वा। तो इसमें तद्भव शब्द की अगर हम बात करते हैं तो तद्भव शब्द आपका यहाँ पर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कड़वा। नेक्स्ट आ जाता है निम्नलिखित शब्दों में से अर्ध तत्सम शब्द को पहचानना है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसमें अर्ध तत्सम शब्द को आपको पहचान के बताना है। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा चंदर, यानी ऑप्शन नंबर बी।
आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित शब्दों में से विदेशी शब्द को पहचानना है। तो इसमें विदेशी शब्द कौन सा हो सकता है इसके बारे में आपको यहाँ पर बताना है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन है आपके पास निद्रा है, अचरज है, अलमारी है और चबूतरा है। तो अलमारी जो है यहाँ पर विदेशी शब्द होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित विशेषणों में से संज्ञा शब्द को पहचानिए। तो इसमें आपको संज्ञा शब्द के बारे में बताना है कि इसमें से कौन सा जो है वो संज्ञा शब्द होगा। तो इसमें पुष्प जो होगा वो संज्ञा शब्द हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। शीला अपने कपड़े स्वयं धोती है, रेखांकित शब्द में कौन सा सर्वनाम है? तो स्वयं यानी निजवाचक सर्वनाम, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। आगे है, निम्नलिखित शब्दों में विशेषण को पहचानिए। तो इसमें विशेषण कौन सा हो सकता है इसको इसके बारे में आपको बताना है। ऑप्शन है जाना, देवता, सुंदर और कौन। तो इसमें विशेषण कौन है? तो इसमें विशेषण जो हो जाएगा हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि सुंदर। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Next question number sixteen, question number sixteen है, मयंक उधर पड़ता है, रेखांकित शब्द क्या है? तो मयंक उधर पड़ता है, इस रेखांकित शब्द में क्या है? तो इसमें है क्रिया विशेषण, यानी कि पड़ता है किधर पड़ता है, उधर पड़ता है, यानी क्रिया विशेषण। क्रिया की विशेषता को बताने वाले शब्दों को क्रिया विशेषण कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, वह लिखता है किंतु बात भी करता है, व्याकरण की दृष्टि से रेखांकित शब्द को पहचानिए। तो वह लिखता है किंतु बात भी करता है, तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अव्यय, ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वह आता ही होगा, रेखांकित शब्द की पहचान कीजिए। तो जहाँ पर जोर डालने वाले जो शब्द होते हैं वो हमारे निपात होते हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी आंसर। यहाँ पर वह आता होगा ये भी हो सकता था, लेकिन आता ही होगा यानी आने पर जोर डाला गया है तो वह आता ही होगा, तो निपात यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट है, अमृत की वर्षा हो रही है, रेखांकित शब्द का पर्यायवाची शब्द नहीं है। तो इसमें अमृत का कौन सा पर्यायवाची शब्द नहीं है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो 19 का जो आंसर यहाँ पर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी अर्थ, या कि सुधा, अमीर, सोम, ये सारे अमृत के पर्यायवाची होते हैं। आगे है, साधु सज्जन होता है, रेखांकित शब्द का सटीक विलोम क्या होगा? तो साधु का जो सटीक विलोम है ये आपको यहाँ पर बताना है। तो साधु का जो सटीक विलोम होता है वो होता है असाधु, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, युग्म शब्द की कौन सी जोड़ी सही है? तो इसमें कौन सी जोड़ी सही है युग्म शब्द की वो आपको बताना है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा, इसमें दिया गया है केश, बाल, केला, कदली, द्रव्य, वित्त और उपयुक्त सभी। तो इसमें सारे सही हैं, यानी ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, जो अपने स्थान या स्थिति में स्थिति से अलग न किया जा सके वाक्य के लिए एक शब्द होगा। तो जो अपने स्थान या स्थिति से अलग न किया जा सके उस वाक्य के लिए एक शब्द जो होगा वो क्या होगा? तो ये हो जाएगा अच्युत, यानी ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, झील के निकट मंदिर है, रेखांकित शब्द क्या है? तो झील के निकट मंदिर है, यह शब्द कैसा है? तो ये है स्थानवाचक। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, सेवा सत्कार से आदर बढ़ता है, रेखांकित शब्द का क्या तात्पर्य है? तो सेवा सत्कार से आदर बढ़ता है, इसका जो आंसर हो जाएगा ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी परसर्ग। नेक्स्ट आता है, निम्नलिखित शब्द, निम्नलिखित विकल्पों में से कौन सा वचन का जोड़ा सही नहीं है? तो यहाँ पर सोना सोना, धेनु धेनुए, छात्र छात्रगण और आटा आटे, तो आटा का आटे नहीं होगा, ऑप्शन नंबर डी सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, आगे <coughs> आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जिस वाक्य में कर्ता की प्रधानता होती है, लिंग वचन प्रायः कर्ता के अनुसार होते हैं, वे वाक्य कहलाते हैं। तो जिस वाक्य में कर्ता की प्रधानता होती है, लिंग वचन प्रायः कर्ता के अनुसार होते हैं, वे क्या कहलाते हैं? तो वे कर्तृवाच्य कहलाते हैं, यानी कि ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, निम्नलिखित में से किस वाक्य में भविष्यत काल है? तो इसमें कौन सा ऐसा वाक्य है जिसमें भविष्य काल है? तो आंसर इसका हो जाएगा मैं आपकी प्रतीक्षा करूंगा, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, हिंदी में मैं का बहुवचन होगा। तो मैं का जो बहुवचन होता है हिंदी में वो होता है हम, ऑप्शन नंबर ए। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है, संरचना के आधार पर किए गए वाक्य के वर्गीकरण इनमें से कौन सा प्रकार नहीं है? तो संरचना के आधार पर अगर हम वाक्य का वर्गीकरण करते हैं तो आपको बताना है इसमें से कौन सा वो प्रकार नहीं है। तो आंसर इसका देखिए सरल वाक्य, मिश्र वाक्य और संयुक्त वाक्य। संरचना के आधार पर वाक्य के वर्गीकरण है, आज्ञार्थक वाक्य नहीं है, ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाता है। नेक्स्ट है, जो सेवा करता है वह मेवा पाता है, शैली के आधार पर वाक्य का प्रकार बताइए। तो जो सेवा करता है वह मेवा पाता है, इसका वाक्य का जो इसमें प्रकार होगा वो आपका हो जाएगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी समीकृत वाक्य, यानी ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, <clears throat> मैंने यह काम कर लेना चाहिए, अशुद्ध अंश को पहचानिए। तो मुझे यह काम कर लेना चाहिए सही होगा, यानी ऑप्शन नंबर मैंने, यानी ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, आप कितने भाई हैं, रेखांकित चिन्ह को पहचानिए। तो आप कितने भाई हैं, तो इसमें ये कौन सा चिन्ह है? प्रश्नवाचक चिन्ह है, यानी ऑप्शन नंबर बी आंसर हो जाएगा सही। नेक्स्ट है, जिस वाक्य में वह, यह, तब, तो, या, अब इत्यादि लुप्त हो, वहाँ किस विराम चिन्ह का प्रयोग किया जाता है? तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, अल्प विराम का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, इस विद्यालय में दाखिला मिलना टेढ़ी खीर है, रेखांकित मुहावरे का सही अर्थ होगा। तो इस विद्यालय में दाखिला मिलना टेढ़ी खीर है, रेखांकित मुहावरे का सही अर्थ है टेढ़ी खीर का मतलब बहुत कठिन कार्य है, टेढ़ी खीर मतलब कठिन कार्य होना, यानी ऑप्शन नंबर ए सही आंसर हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, पेट भरे मन मोदक से कब, लोकोक्ति का सही अर्थ क्या होगा? तो पेट भरे मन मोदक से कब लोकोक्ति का जो सही अर्थ है वह है केवल सोचते रहने से किसी काम में सफलता का न मिलना, ऑप्शन नंबर डी। नेक्स्ट है, सवाल जवाब, बहस, हुज्जत या दिए गए उत्तर पर उत्तर के लिए एक शब्द है। तो यहाँ पर उत्तर के लिए जो शब्द हो सकता है वह हो सकता है सी, यानी प्रत्युत्तर। नेक्स्ट है, दिए गए विकल्पों में से गेह के समानार्थी शब्द कौन से हैं? तो गेह यानी कि भवन या घर कह सकते हैं, गृह कह सकते हैं। तो देखिए सदन, भवन और निकेतन, यानी ऑप्शन नंबर सी आपका सही आंसर यहाँ पर हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, इनमें से कौन सी बोली पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती है? तो पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत कौन सी बोली नहीं आती है? तो देखिए इसमें खड़ी बोली, ब्रज भाषा और <clears throat> आपका कन्नौजी, ये आपकी पश्चिमी बोली के अंतर्गत सॉरी ये आपका अवधि, खड़ी बोली, ब्रजभाषा एंड अवधि, ये आपकी पश्चिमी बोली के अंतर्गत आ जाती है, लेकिन कन्नौजी जो है ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाता है, ये पश्चिमी बोली के सॉरी इसमें अवधि सही होगा, माफ़ कीजिएगा, इसमें खड़ी बोली, ब्रजभाषा और कन्नौजी जो कि पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत आती है, लेकिन अवधि जो है ये पश्चिमी हिंदी के अंतर्गत नहीं आती, यानी ऑप्शन नंबर डी आपका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं, हिंदी में अधिकांश शब्द किस भाषा से आए हैं? तो हिंदी में जो अधिकांश शब्द हैं वो आपको पता है कि किस भाषा से आए हुए हैं, तो ये संस्कृत से हैं। ठीक है, नेक्स्ट आते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। पद्मावत के रचयिता कौन है? तो देखिए दोस्तों, पद्मावत के जो रचयिता हैं वह कौन है आपको बताना है, तो आंसर हो जाएगा मलिक मोहम्मद जायसी पद्मावत के रचयिता हैं। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अंग्रेजी का हिंदी अनुवाद लिखिए, सही अनुवाद स्पष्ट कीजिए। तो देखिए यहाँ पर है Hindi is a phonetic language, ठीक है, तो यहाँ पर इसका जो सही अनुवाद हो जाएगा वो हो जाएगा आ, हिंदी एक ध्वन्यात्मक भाषा है, यानी ऑप्शन नंबर बी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है मुक्त आंखों का इलाज सही अनुवाद कीजिए। तो मुक्त आंखों का इलाज, इसका आपको यहाँ पर क्या करना है, सही अनुवाद करना है। तो इसका जो सही आंसर यहाँ पर हो जाएगा वो हो जाएगा option number A, free treatment for the eyes. Next है, यहाँ पर कुछ गद्यांश है, उसको पढ़कर क्वेश्चन नंबर 43 से 46 तक के क्वेश्चंस के आंसर आपको देने हैं। तो चलिए गद्यांश को पढ़ते हैं। साहस की ज़िंदगी सबसे बड़ी ज़िंदगी होती है। ऐसी ज़िंदगी की सबसे बड़ी पहचान यह है कि वह बिल्कुल निडर, बिल्कुल बेखौफ होती है। साहस मनुष्य की पहली पहचान है कि वह इस बात की चिंता नहीं करता कि तमाशा देखने वाले लोग उसके बारे में क्या सोचते हैं। दूसरों की परवाह दूसरों की परवाह किए बगैर जीने वाला आदमी दुनिया की असली ताकत होता है और मनुष्यता को प्रकाश भी ऐसे ही आदमी से मिलता है। साहसी मनुष्य उन सपनों में भी रस लेता है जिनका कोई व्यवहारिक अर्थ नहीं है। साहसी मनुष्य अप सपने उधार नहीं लेता, वह अपने विचारों में रमा हुआ अपनी ही किताब पढ़ता है। झुंड में चलना और झुंड में रहना तो भैंस और भेड़ का काम है। साहसी मनुष्य तो सिंह के समान होता है जो अकेला होने पर भी मग्न रहता है। अर्नाल्ड बेनेट ने एक जगह लिखा, जो आदमी उपयुक्त अवसर मिलने पर भी साहस से काम न ले न ले सका वो कभी भी सुखी नहीं हो सकता। समय पर साहस न दिखाने वाला व्यक्ति अपने भीतर एक आवाज़ सुनता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्या है इसमें, जो बराबर कहती है तुम साहस नहीं दिखा सके, तुम कायर की तरह भाग रहे हुए। तो ये दोस्तों यहाँ पर पैसेज था, इसको आप पॉज करके अच्छे से पढ़ सकते हैं। अब इससे रिलेटेड क्वेश्चंस के आंसर देने हैं। तो पहला है, साहसी मनुष्य किसके समान होता है? तो मैंने बताया था अभी पैसेज में, सिंह के समान होता है। नेक्स्ट है, साहसी मनुष्य क्या उधार नहीं लेता? तो साहसी मनुष्य जो है वो सपने उधार नहीं लेता, यानी ऑप्शन नंबर 44 का ए सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, दुनिया की परवाह किए बिना जीने वाले व्यक्ति से किसको प्रकाश मिलता है? तो किसको प्रकाश मिलता है? तो समाज को प्रकाश मिलता है। किसको प्रकाश मिलता है यहाँ पर? ऑप्शन नंबर सी, सॉरी मनुष्यता को प्रकाश मिलता है। ऑप्शन नंबर सी का सही आंसर हो जाएगा, मनुष्यता को प्रकाश मिलता है। नेक्स्ट है, लेखक ने कैसे जीवन को महान बताया है? तो लेखक ने कैसे जीवन को महान बताया है? आंसर इसका हो जाएगा हिम्मत को, यानी कि ऑप्शन नंबर डी सही आंसर यहाँ पर आपका हो जाता है। आगे बढ़ते हैं, सिंदूर की होली किस विधा की रचना है? तो सिंदूर की जो होली है वो आपका नाटक है, यानी ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, वैदेही वनवास किसकी रचना है? तो दोस्तों जो वैदेही वनवास है ये आपकी रचना है अयोध्या सिंह उपाध्याय हरिओध, वैदेही विवाह, ओ सॉरी वैदेही वनवास। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में से छायावादी रचनाकार कौन है? तो छायावादी रचनाकार जो हैं वह हैं महादेवी वर्मा। नेक्स्ट है, मिश्र बंधु विनोद कितने भागों में प्रकाशित हुआ है? मिश्र बंधु विनोद कितने भागों में प्रकाशित हुआ है? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, चार भागों में। तो दोस्तों ये आपको यहाँ पर आप प्रैक्टिस देखकर पहचान पा रहे होंगे कि कितना अच्छा और किस अच्छे लेवल का प्रैक्टिस यहाँ पर पूछा जा रहा है। तो बहुत अच्छे प्रैक्टिस सेट हैं, अगर आप थर्टी प्रैक्टिस कर लेते हैं तो काफ़ी क्वेश्चन इसमें से देखने को आपको मिल सकते हैं। तो इसी तरह से कल मिलते हैं नए प्रैक्टिस स्टाफ, तब तक के लिए थैंक्स फॉर वॉचिंग।